Welcome to new lesson. अभी हमने जो shopping campaign बनाया था वो हमारा स्टैंडर्ड shopping campaign था, राइट? स्टैंडर्ड shopping campaign के अलावा एक और shopping campaign होता है and that is smart shopping campaign. ठीक है जी, smart shopping campaign. Smart shopping campaign में क्या होता है, smart shopping campaign के अंदर आप की जो बिडिंग है वो गूगल खुद ही डिसाइड करेगा, प्लस ऑटोमेटेड टारगेटिंग करता है गूगल, और आपकी एड को जितने भी गूगल के प्लेटफॉर्म है उस पे वो दिखाता है बेस्ट रिजल्ट्स के लिए। smart shopping campaign में गूगल का गोल होता है आपके लिए ज्यादा से ज्यादा वैल्यू की सेल जनरेट करना। ठीक है, सपोज करो आपने 10 सेल जनरेट की और वो 10 सेल की वैल्यू है टोटल 1000 रुपए। ठीक है, इसके अलग क्या हो सकता है कि आप बस दो प्रोडक्ट बेचो बट उन दो प्रोडक्ट की वैल्यू हो 2000 रुपए। इसी तरीके से गूगल का गोल होता है smart shopping campaign में कि आपके लिए जो वैल्यू जनरेट करे गूगल, सेल की जो वैल्यू जनरेट करे वो ज्यादा से ज्यादा हो। गूगल का गोल बस क्वांटिटी पे नहीं होता, गूगल का गोल वैल्यू को इंक्रीज करने पे भी होता है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं कि कैसे आप smart shopping campaigns बना सकते हैं। बहुत ही बहुत ही इजी है। जैसे आपने स्टैंडर्ड देखा था ऑलमोस्ट सेम वैसा ही है। तो आप करोगे प्लस न्यू कैंपेन, ठीक है जी, देन आप यहां से लोगे create a campaign without a goal, then you will go for shopping, और शॉपिंग के अंदर आपका यहाँ पे फीड आ गया, कंट्री आ गई, और आपके पास आ गया smart shopping campaign. ठीक है, इसमें गूगल क्या करेगा, जैसे मैंने आपको पहले बताया, ऑटोमेटेड बिडिंग और टारगेटिंग करेगा गूगल, और आपकी जो ads है वो दिखाएगा सर्च नेटवर्क पे, डिस्प्ले नेटवर्क पे, यूट्यूब पे, एज वेल एज जीमेल। ठीक है, तो ये है आपका स्मार्ट शॉपिंग, और, uh, स्मार्ट शॉपिंग लेना है आपको, स्टैंडर्ड आप पहले सीख चुके हो, और देन आपको यहाँ पे करना है कंटिन्यू, बहुत ही ज्यादा आसान। और, uh, यहाँ पे आपको अपने कैंपेन का नाम लिखना है, तो सपोज मैं यहाँ पे लिख देता हूं स्मार्ट शॉपिंग टेस्ट, और, uh, एडिशनल सेटिंग में चले जाओ, देखो लोकल प्रोडक्ट्स हमने डिसेबल किए हैं, ये मैं आपको बाद में बता दूंगा लोकल प्रोडक्ट्स की ऐड। और देन आपको लिखना है यहाँ पे, uh, बजट से मैंने लिख दिया 1000 रुपए। और देन गूगल देखो यहाँ पे क्या, गूगल के बिड स्ट्रेटेजी क्या है, मैक्सिमाइज कन्वर्जन वैल्यू। देखो बहुत ही खतरनाक स्ट्रेटेजी है, इसमें बिडिंग गूगल डिसाइड करता है, बहुत ही डेंजरस है। This ad format is not recommended if you are short on budget. अगर आपका बजट कम है तो इससे बिल्कुल आप दूर रहना, इसको टच भी मत करना। आप नॉर्मल स्टैंडर्ड शॉपिंग जैसे हमने बनाया है वैसे बनाना। सेटस, uh, टारगेट रिटर्न, मतलब अगर आप ये रखना चाहते हो कि अगर मैं 100 रुपए लगाऊं तो उस पे सौ परसेंट का रिटर्न आए, तो आप वो भी यहाँ पे सेट कर सकते हो, राइट। पचास परसेंट किया मैंने, मतलब अगर मैं सौ रुपए लगाऊं तो उस पे मुझे डेढ़ सौ रुपए आए वापस, है ना। अब अगेन यहाँ पे देखने की बात क्या है, ये सुनने में तो बहुत अच्छा लग रहा है, but this is a target return on ad spend, right, target return on ad spend. ये जरूरी नहीं है कि गूगल आपके जो ये रिटर्न आप डाल रहे हो ये आपका हमेशा गूगल अचीव करके दे, ये ऊपर नीचे हो सकता है, तो इसकी गारंटी नहीं है कि गूगल इतना रिटर्न आपको देगा ही देगा, राइट। तो मैं इसे भी यूज नहीं करता और मैं करता हूं फिर सिंपल सेव एंड कंटिन्यू, और सिंपल आपको यहाँ पे अपना प्रोडक्ट चूज करना है, राइट। देखो यहाँ पे क्या आ गया, प्रोडक्ट्स। तो बाय डिफॉल्ट मैंने सारे प्रोडक्ट लिए हुए हैं, आप चाहो तो इसको चेंज भी कर सकते हो, जैसे हमने कल या परसों के लेसन में भी देखा था कि कैसे आप इनको चेंज कर सकते हो। तो बाय डिफॉल्ट गूगल ने सारे लिए हुए, आप चाहो तो इसको condition, product type, custom label के हिसाब से भी कस्टमाइज कर सकते हो। तो अभी मैं ऑल प्रोडक्ट ले लेता हूं। अब आपको यहाँ पे क्या लिखना है, इमेज लगानी है, राइट, अपने ब्रांड की इमेज लगानी है और आपको यहाँ पे टेक्स्ट और यूआरएल लिखना है, ठीक है। सिंपल आपको करना है, यहाँ पे इमेज लगा दो जो भी आप एड रन कर रहे हो, आपका जो भी ब्रांड है। अब आप चाहो तो यहाँ पे वेबसाइट से भी उठा सकते हो, यहाँ पे रिसेंटली यूज में जो आपने रिसेंटली यूज किए होंगे वो आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे सिंपल मैं काम करता हूं, मैं अपनी वेबसाइट को स्कैन कर लेता हूं और यहां से मैं इमेज लगा देता हूं कोई, ठीक है, या अपलोड से आप अपलोड कर सकते हो। इमेज में आपको अपनी ब्रांड इमेज लगानी है, आपका लोगो हो गया, कुछ ऐसी चीजें आप लगा सकते हो। तो सिंपल एक काम करते हैं, इतना टाइम लगाने से अच्छा है सीधे अपलोड करते हैं और यहाँ से लगा लेता हूं मैं। देखो साइज की दिक्कत है, ये कह रहा है कि आपको लगाना है दूसरे साइज का, है ना, तो हमारे यहाँ पे साइज में प्रॉब्लम है, तो इसको मैं क्लियर कर देता हूँ। अब समझ गए, यहाँ से आप करेक्ट साइज की लगा लेना। देन आपको यहाँ पे अपना टेक्स्ट लिखना है, ठीक है। आप जो भी टेक्स्ट है तो मैं लिख देता हूँ buy best shoes at the rate W P Deepak, ठीक है। Long headline, looking for comfortable shoes, comfortable and stylish shoes, shop now at W P Deepak, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पे डिस्क्रिप्शन डाल दो, मैं यही उठा के डाल देता हूँ, क्या मैं डाल देता हूँ बेस्ट Great discounts and fast delivery, या फिर खा, खाली ग्रेट डिस्काउंट्स डाल देता हूँ, ठीक है। देन आपको यहाँ पे डालना है फाइनल यूआरएल, सो डॉट कॉम, और इसको कर दो सेव। देखो इमेज की प्रॉब्लम आ रही है, इसको दोबारा स्कैन कर लेते हैं। अगेन इस एड फॉर्मेट से आपको दूर रहना है अगर आपका बजट कम है, क्योंकि ये बहुत ही जल्दी से आपका बजट खर्च कर सकती है, या जो आपके रिटर्न है वो बहुत ही यू नो बहुत ही गंदे रिटर्न आ सकते हैं, राइट। अगर आपका बजट ज्यादा है देन आप ये कैंपेन टाइप, अ, टेस्ट कर सकते हो, नहीं तो आप इस कैंपेन टाइप से बिल्कुल दूर रहना। देखो ये हो नहीं पा रहा। अगेन आप यहाँ पे इमेज लगा लोगे, यहाँ से आप, अ, करेक्ट स्पेक्स देख लो और इसी स्पेक्स के, इसी स्पेसिफिकेशन की इमेज आपको लगा देनी है, ठीक है। यहाँ पे गूगल आपको दिखा देगा स्पेसिफिकेशन, हाँ ये रहा ना, छह सौ इंटू तीन सौ चौदह की स्पेसिफिकेशन है, तो इस साइज की आप यहाँ पे इमेज लगा सकते हो एंड यू आर डन। उसके बाद आपको सिंपल सेव करना है और आपकी एड बन गई, राइट। बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा इजी एड है ये बनाना, बहुत ही कम आपको इसके अंदर मेहनत करनी है, ठीक है। बाय डिफॉल्ट ऑल प्रोडक्ट लिए हुए, आप चाहो तो यहाँ से इसको चेंज भी कर सकते हो। से मैंने कस्टम लेबल रखा था बेस्ट सेलर, तो मैं यहाँ से बेस्ट सेलर भी रख सकता हूँ और यहाँ से इसको मैं सेव कर सकता हूँ। बाकी सारे एक्सक्लूड हो गए, राइट। तो अगर आप ये चाहते हो तो ये भी कर सकते हो। यहाँ पे जस्ट इमेज लेना है, देन आपको सेव करना है and you are done, right. तो ये था आपका smart shopping campaign. Again not recommended, but अगर आप अपने क्लाइंट के लिए टेस्ट करना चाहते हो, आपके क्लाइंट का बजट अच्छा है और, uh, they want to test it, तो आप ये टेस्ट उनके लिए कर सकते हो, ठीक है जी। So that's it from, uh, today's lesson. बहुत ही सिंपल ऐड थी जो आप ट्राई कर सकते हो अपने क्लाइंट्स के लिए। Thank you so much.